नमस्कार मैं दिक्षा सिंग बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है मॉलिवुड से लेकर हॉलिवुड तक में अपने एक्टिंग की छाप छोड़ने वाले इर्फान पिछले कुछ सालों में सुपर स्टारडम हासिल करने में काम्याब रहे थे बहुमुखी प्रतिभा के धनी इर्फान लीग से हटकर चलने वाले लोगों में थे शायद यही कारण है कि वे पठान परिवार से तालुक रखने के बावजूद भी शुद्ध शाकाहारी थे इर्फान का पूरा नाम साहबजाद इर्फान अली खान था उनका जन्म एक पठान मुसलिम परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम जागीरदार खान था वे टायर का वे अपार करते थे इर्फान ने पठान मुस्लिम परिवार में जन्म होने के बाद भी कभी मीट या मांस नहीं खाया था और वे बच्पन से ही शाकाहारी थे यही कारण है कि उनके पिता इर्फान को मजाक में कहा करते थे कि ये तो पठान परिवार में एक प्राम्भर पैदा हो गया इर्फान के पिता उन्हें शिकार में भी ले जाया करते थे लेकिन उन्हें इसमें कोई खासा दल्चस्पी नहीं थी उन्हें जंगल का वातावरं रोमांचीत करता था लेकिन वो शिकार नहीं करते थे गौर तलब है कि एनसडी में इर्फान के एड्मीशन के कुछ समय बाद उनके पिता का निधन हो गया था और घर की तरफ से मिलने वाले पैसे उन्हें मिलना बंद हो गये थे एनसडी में मिलने वाली फैलोशिप के जरिये उन्होंने अपना कोर्स खत्म किया था उस मुश्किल दोर में इर्फान की क्लासमेट सुतापा सिकंदर ने उनका पूरा साथ दिया था 23 फरवरी 1995 में दोनों ने शादी रचाली थी इर्फान ने पीकूल लाइफ आफ पाई दानेम से स्लम डॉग मिलेनियर पान सिंग तोमर हासिल लाइफ इन अ मेट्रो तलवार मकबूल ये साली जिन्दगी हैदर जैसी कई चर्चित फिल्मों में काम किया था ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा